दोस्तों, दुनिया में अगर सबसे खतरनाक वेपन है तो वो है न्यूक्लियर बम। आजकल हर कोई देश अपनी पावर दिखाने के लिए न्यूक्लियर बम का सहारा ले रहा है। जिस देश को देखो वो न्यूक्लियर बम का ढोल बजा रहा है। जब तक परमाणु हथियार मौजूद है, उनके इस्तेमाल का खतरा हमेशा बना रहता है। दोस्तों, एल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा था, मैं नहीं जानता कि तीसरा वर्ल्ड वॉर कैसे होगा, लेकिन मैं यह जानता हूँ कि अगर चौथा वर्ल्ड वॉर हुआ तो वो लाठी डंडों से होगा। दोस्तों, परमाणु बम का उदाहरण हम जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर से ले सकते हैं, जिसमें लगभग दो से ढाई लाख लोग मारे गए थे। और जो हिरोशिमा और नागासाकी पर गिराए गए बम थे, आज के न्यूक्लियर बम की तुलना में बच्चे के बच्चे थे। तो सोचो, अगर आज न्यूक्लियर बम फटे तो क्या होगा। दोस्तों, अगर फ्यूचर में कभी ऐसी सिचुएशन आई कि हमें न्यूक्लियर बम का खतरा हो तो हमें कैसे बचेंगे, इसलिए इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर न्यूक्लियर बम गिरने की संभावना हो या गिरे तो आप कैसे अपनी और अपनी फैमिली की जान बचाओगे। दोस्तों, कहते हैं कि precaution is better than cure. तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको एडवांस में क्या-क्या प्रिपरेशन करनी चाहिए। First of all, make a plan. अगर परमाणु हमला होता है, फूड के लिए बाहर जाना सुरक्षित नहीं होगा। आपको कम से कम 48 घंटे या उससे ज़्यादा समय तक शेल्टर में रहना पड़ सकता है। इसीलिए आपके पास फूड और मेडिकल सप्लाईज ऑन हैंड होने चाहिए। अगर आपके पास ये सब ऑन हैंड होंगे, आपका दिमाग ज़िंदा रहने के और तरीक़ों के बारे में भी सोच सकेगा। Second is stock up on non perishable food, मतलब कि आपको इस दौरान ख़राब ना होने वाले फूड स्टॉक करने चाहिए। नॉन पेरिसेबल फूड लंबे समय तक चलते हैं। आपको ऐसे फूड लेने चाहिए जो कार्बोहाइड्रेट को ज़्यादा कंटेंट करते हों, और कुछ ऐसे फूड जो आपको स्टोर करने ही चाहिए, जैसे white rice, wheats, beans, sugar, honey, oats, powder milk, dry fruits and vegetables. धीरे धीरे अपना स्टोर बढ़ाएं और जब भी आप ग्रोसरी स्टोर पर जाएं तो एक दो आइटम और उठा लें। थर्ड इज स्टोर वाटर. आपके पास पर पर्सन पर डे एक गैलन यानी कि पाँच लीटर पानी होना चाहिए। हमले की सिचुएशन में आपको पानी शुद्ध करने के लिए ब्लीच और पोटेशियम आयोडाइड ऑन हैंड रखें। Fourth is get communication supplies. हमले के दौरान सेलफोन टावर शायद टूट जाए, जिससे आपका स्मार्टफोन काम ना करे। ऐसे में आपको एक ऐसा रेडियो ढूंढें जो सोलर एनर्जी या बैटरी से चलता हो, या आप नोवा वेदर रेडियो भी ले सकते हैं। यह 24 घंटे इमरजेंसी इन्फॉर्मेशन देगा। आप अपने साथ एक सीटी ज़रूर रखें जो दूसरों को संकेत देने में हेल्प करेगी। Fifth is stock up on medical supplies. अगर आप हमले में घायल हो गए हैं तो कुछ मेडिकल आइटम आपकी मौत को ज़िंदगी में बदल सकते हैं, इसलिए आपके पास मेडिकल किट होनी ही चाहिए। आप इसको ख़रीद सकते हैं या खुद ही बना सकते हैं। आपको इसमें स्टरलाइल गॉज, पट्टियाँ, एंटीबायोटिक मरहम, लेटेक्स ग्लव्स, कैंची, चिमटी और एक थर्मामीटर चाहिए होगा।
और तो और आप एक first aid instruction booklet Red Cross organisation से ले सकते हैं या इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आपको पता चलेगा कि घावों पर पट्टियाँ कैसे बांधी जाती हैं, सीपीआर कैसे दिया जाता है, सदमे का इलाज कैसे किया जाता है। अगर आप कोई पहले से दवाएँ खाते हैं तो आप उन्हें भी साथ ले सकते हैं। Six is get other miscellaneous items. आप एक ऐसी emergency किट तैयार करें जिसमें ये आइटम होने ही चाहिए, जैसे कि torch, battery, dust mask, plastic sheeting and dust tape, garbage bags, garbage bags and wet wipes for personal sanitization. एक रिंच और प्लायर ज़रूर ले लें जो गैस और पानी जैसी उपयोगिताओं के बंद करने के लिए काम आएगा। Seventh is keep on eyes on the news, जिसमें आपको पता चलेगा कि बाहर क्या हो रहा है, युद्ध रुका है या नहीं, और भी बहुत कुछ। इसीलिए आपको न्यूज़ ज़रूर देखनी है या सुननी है। अब मैं आपको बताऊंगा how to survive an immediate attack. First of all seek shelter immediately. जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी शेल्टर में जाएं, क्योंकि बॉम्ब फटने के बाद आपके पास 10 से 15 सेकंड या 20 से 30 सेकंड का टाइम होता है। अगर आपके पास शेल्टर नहीं है तो आप सिर ज़मीन की तरफ करके उल्टा लेट जाएं और अपने शरीर को मिट्टी से दबा लें, क्योंकि बॉम्ब के फटने के 8 किलोमीटर एरिया में थर्ड डिग्री थर्मल बर्न होता है। मतलब कि अगर आप इस एरिया में हुए तो आप राख हो जाएंगे। और 32 किलोमीटर तक के एरिया में भी इतनी गर्मी होती है कि वो आपकी चमड़ी को जला सकती है। और बम फटने से 960 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से शॉक वेव उठती है, जो कि आपको बिल्डिंग, कार, घर सबको तहस नहस कर देंगे, चकनाचूर कर देंगे। इसलिए जितना जल्दी हो सके शेल्टर फाइंड करें, नहीं तो किसी बिल्डिंग के बेसमेंट में या मेट्रो के बेसमेंट में घुस जाए और अपनी जान बचाएं। दोस्तों, न्यूक्लियर बम आपको कई तरह से मार सकता है, जैसे हीट, शॉक वेव और रेडिएशन। याद रखिए, रेडिएशन एक्सपोजर सबसे ज़्यादा मौतों का कारण होता है। चाहे कोई भी सिचुएशन हो, आपको फर्स्ट 48 आवर्स शेल्टर के अंदर ही रहना है, क्योंकि बॉम्ब फटने से रेडियो एक्टिव आयोडीन आसपास के इलाके में फैलता है, इसलिए आपको इससे बचना है। जब तक शेल्टर में रहें जब तक कि मिलिट्री आपको बचा ना ले। दोस्तों, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप जानना चाहते हैं कि सांप के कांटे से कैसे बचें तो आप ये वीडियो ज़रूर देख सकते हैं। मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहूँगा कि आप किसी भी सिचुएशन में अपनी जान कैसे बचा सकते हैं।